नमस्कार, आप सवने कर्मा फाउंडेशन ना सहरा इनिशेटिव तरफ थी, हैपी दिवाली, हैपी न्यू यर, अन्याजे हैपी देव दिवाली टहवारोनों समय पड़ा कोरोना काडमा एक अलग रितेज गयो छे, औने आ समय गाडामा सहरा इनिशेटिव नी ज्याकी टीम छे, ए आपनी पास से आपनी साथे नवा नवा लोको नी मुलाकात करावी शक्ये, एना माटे कारियरत अती सतत, अने आजे एवा बे नारी शक्ती जेमनाविशे जानी ने, खुबज, खुबज मनोबळ प्राप्ते थाए, पॉजिटिव एटिटिउड आपनों थाए, अने डीस एबिलीटी माथी पन पोतानी क्रियेटिविटी ने, पोतानी एबिलीटी ने चेक करीने केवी रिते रूप बनी शकाए, एवा बे उदाहरन रूप जीवन्त व्यक्ति थो, एने आजे आपने मलवाना छिए, आजे आपने मलिश्यू डॉक्टर कुसुम लता भंडारी जी, जे ओ रिटायर्ड प्रोफेसर छे, अने अतियरे आपनी साथी जुडायाए छे पायल श्री-श्री ये आपनी वातने सारी रिते समझी शके, अने एमनी वातने तमारा सुधी, हूं एवीज रिते पहुंचारी शको। तो आगे की बाते जो भी होगी, वो हिंदी में होगी। पायल जी की साथ हमारी मुलाकार शुरू करने से पहले, मैं एक बात बताना चाहूंगी, जो रॉ सच कर रही है, अपनी जिंदगी के सातवे साल की जो जर्नी, महीं बहुत सात साल की बच्ची की जो जर्नी होती है, वहाँ पे अचानक से मस्कूलर डिस्थ्रॉपी, शायद ये बोलना भी, या ये सुनके समझना, या बहुत-बहुत कठिन होता है साथ साल के बच्चे के लिए, और उन्होंने वो चीज़ को अपने शरीर में प्रस्थापित होते हुए महसूस किया, और उसके बाद जो भी स्ट्रगल शुरू ही और इतनी लंबी जरनी के बाद साथ साल की उमर से मस्कूलर पिस्थ्रॉपी का, जिसको मतलब एक लाई-लाज बीमारी बोल सकते हैं, जिनको भी इसका पता है, जो सनायों को बिल्कुल छीन कर देता है, उसकी शक्ती छीन लेता है एक छोटी सी बच्ची जो कूद रही थी, खेल रही थी और अचानक से उसको पता चलता है कि उसको तो इस डॉक्टर के पास जाना है, उस डॉक्टर के पास जाना है और फिर भी, वो आज हमारे बीच, आज एक हस्ती बनके बैठी है, आज हम उनसे सुनेंगे, उनकी जीवनी के बारे में और उनके जीवन में जो संगर्श हुए, उसमें से हम कुछ सीखेंगे पॉजिटिव एटिटूड कैसे रखा जाता है, मुश्किल ख्षनों में कैसे जीआ जाता है, और खुद तो जीते हैं लेकिन दूसरों को कैसे खुश किया जाता है, ये सारी बाते पाइल जिससे मिलने के बाद हम सब को प्रतीत होगी मस्किलिय डिस्ट्रॉपी इस शब्द की गंवेता को एक साथ साल की चंचल मासुम सी बच्ची की हसी छीन ली, पर उसने हसना नहीं छोड़ा उसके शरीर पे इस लाई लाज जो रोग है उसने कबजा कर लिया लेकिन उसके अंदर की उर्जा ने उसको और उर्जावान किया उसने अपनी हसी को पर्मेनेंटली अपने चहरे पे अपनी अंतरात्मा पे महसूस कर लिया और उसको चिपका दिया बोले तुम शरीर में मस्किलर डिस्ट्रॉपी रहो कोई बात नहीं लेकिन मेरे अंदर की उर्जा मेरा आत्मा मेरा चहरा हमेशा खुश खुशाल रहेगा लोगों को खुशियों बाटता रहेगा और वो बाटते बाटते मैं खुश होती रहूँग पाइल जी आप एक ऐसा व्यक्तित्व है जो हर चीज में सुन्दरता देखती है हर एक कलाकार की ये एक बहुती बड़ी खुबी होती हो इश्वर का अशिरवाद होता है कि वो हर बात में से सुन्दर क्या है वो डून लेता है उनकी अलग द्रस्टी होती है और पाइल जी इस गुन से बहुत भरी हुई है वो हर एक बात में से पॉजीटिविटी डूंड लेती है और फिर अपने क्रिएटिविटी के थरू जिसी कि वो आर्टिस्ट है वो पैंटिंग्स बनाती है और वो महंदी और टेट्व आटिस्ट है वो दोनों हाथों से डिजाइन बनाती यह बहुत बड़ी उपलबती है आपकी, लोग एक हाथ से भी सिखते सिखते, पता नहीं कब जाके मास्टर हो पाते हैं, आप दोनों हाथ से महंदी करती हो, आप दोनों हाथ से टेट्यू बना सकती हो, और वो यह लड़की है, जिसको जो शनायू की जो बोली जाती है, जो ब लेकिन उन्होंने अपने हाथ को, अपने मन को, अपनी आखों को, अपनी सोच को कभी भी डिसेबल नहीं होने दिया, वो डिफरेंटली एबिलीटी के साथ जीती है, बहुत खुमारी से आन बान शान से जीती है, और ऐसी महिलाय, ऐसी नारी शक्तिया, हम सब के लिए हमारी प पहचान करवाने की प्रेर्णा मुर्ती बन सकती है, तो पायल जी, वर्म वेलकम टो आवर शो, कर्मा फांडेशन का ये अचिप्टेट से स्वागत है, और आपके बारे में जितना जानती थी, मैंने बताया है, लेकिन फिर भी, बच्पन से लेके, आज तक जहां जहां जह अचिप्टी और अचिवमेंगे, उसके बारे में आप से बाद परके जाने के लिए, तो फर्स और फॉल मैं क्वेश्चिन, साथ से शुरू करते हैं, जो बच्पन में ये जो चीज़ आपके साथ है, मस्कुलर डिस्ट्रॉपि, उसके पहले का भी बच्पन है, और उसके बहुत सीज़ नमस्ते। नमस्ते, थैंक सोमच कर्मा Invest Vision मुझे यहां बुलाने के लिए और वेरी 이야기 पारे जाने के लिए तो घंक सूमचू मुEl Bajpan में वैसेही मेरा बच्छमन बहुत अच्छा था मेरी मैं ज्यासान के बहुत ही दून से हूँ और मारवारी स्यामिली से बिलॉं करती हूं और मेरी अपरिंगिंग जॉइन डॉयンフेयर कोई तो मैं बहुत ब्लेश्ड़ू कि जो पाइल जी जुड़ेंगी हमसे फ्रेंग्स, सम्माई मडल चे तेग वात करें लो तो कभी लगा नहीं कि हमें बाहर दोस्तों की जरुवते हमेशा दोस्त हमारे साथ रहते थे तो धीरे धीरे मैंने नोटिस कि आ कि मुझसे लेकर्गे घर में बात हो रही है जैसी कान्सरन है तो पारिंस ने नोटिस कि Од πी मिरी ऑॉप डिफरेंट है तो उन्हा ने जब नोटिस कि मैं पंजोब प्य-चलना मेरा स्टार्ट हो गया था तो वो डोकते थे कि तुमारी आदत पर जाएगी पंजो पे चलनी की और फिर जब पीक नहीं हुआ, उनका टोकने से भी मेरा वाकिंग बैसा ही स्टाइल रहा तो फिर उन्होंने एक दोक्तर को दिखाया, थिजिशन को दिखाया और नेरे काफ मसल्स बड़े बहुत बल्की थे वो ताइम पे, का तो दॉक्तर को दिखाया तो डॉक्तर को शायद सस्पेक्ट हो गया था कि ये ये मस्कुलर जस्टोफी के सिंटम्स है लेकिन उन्होंने हमें सचिस्ट किया कि आप किसी बड़े डॉक्तर से तो आइधिंक दिवाली वेकेशन आने वाली थी और मैं दिवाली वेकेशन में मुंबई क्योंकि मेरे मामू रहते हैं मेरे ननियाल है तो मैं मुंबई मेरे लिए best option था तो वहां पे बॉंबई हॉस्पिटल में एक डॉक्टर थे उनको चेक अप करवाया तो डॉक्टर ने पहले बार तो उन्होंने उनको विश्वास नहीं हो रहा था कि मुझे कुछ ऐसे सिम्टम्स आ सकते हैं तो उन्होंने मुझे टीवी का कोर्स दिया जो कि नौ महीनी का होता है तो उसके बाद हमने follow-up किया आफ्टर 9 months उसके बाद उन्होंने क्योंकि उन्होंने का कि सिफ एक ही तरीका है और बाइपसी तो शायद मेरे डाग डर गए थे कि इतनी चोटी सी बच्ची है और बाइपसी मतलब बाइपसी मींस operation तो वो डर गए तो उन्होंने बोला चलो एक बार और तीवी का कोर्स ट तो वो डॉक्टर इसलिए बहुत बड़े थे और उनके 25 यह के एक्सपिरियंस मैं मैं फर्स्टेस थी डॉक्टर का मानना था कि एक तो यह डिजीज बहुत रह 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 है तीन लाख लड़कों में से एक लड़के को होती है और उपर से मैं आज अ फीमेल मैं उनके लिए फ कभी उदर टेस्त करा तो मुझे समझ में यह रहा था घर में और भी बच्चे थे मुझे बिल्कुल समझ में नी आ रहा था कि क्या हो रहा है कैसे हो रहा है लेकिन क्योंकि बहुत छोटी थी यह सब क्वेशन करने के लिए तो मैं चुप रह थी और बहुती रिजर्व जमीन से उठना, सीडियां चड़ना, साइकल चलाना, यह दीरे दीरे चलते चलते गिर जाना, यह सारे सिम्टम्स आने लगें, जो कि शायद डॉक्तर ने पारेंस को बता दिया था, लेकिन मुझे पता ने था, तो मतलब और होता कैसे ना हमारे आसपास की, कि हम डॉक्तर को जो बताते हैं, हमारे आसपास की रिलेक्टिव और फ्रेंड्स और वो सब डॉक्तर बन जाते हैं, कि आप ऐसा की जीए, आप खुदर दिखाएए, आप मंदिर जाएए, आप मैं ब्लाक मैजिक ट्राय करो, आप पी ट्राय करो, तो मैं इन सब चीजों से बहुत थक गई थ हैं, तो मेरा बच्चमन बहुत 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 फेस से गुज़राया है, मतलब जीरो टू, मजबले टिस्टोफी की बी डिसिप्ट आ गया था. तो मैंने आपको और आपने बताया, लेकिन सौरी अगर यही पेइन, वही पेइन अगर आपको वापस से फील करना पड़ा हो तो, लेकिन एक यह बात इसलिए जाननी थी, कि छोटी सी बच्चे के साथ यह सब होता है, तो पैरेंट्स को भी कैसे डिल करना चाहिए, और बहुत सच बताया है कि लोगों के इमोशन ऐसे जुड़ जाता है, ऐसी चीज सुनने के बाद, तो हर कोई अपने दिमग में जो भी लगता है, ऐसे बुलते हैं कि वो चप्ती, वो राक से भी इलाज हो जाता है कभी-कभी, इसलिए लोग इस प्रकार की चीजों में इन्व अपका एजुगेशन किस प्रकार से, मुल अब नॉर्मल स्कूल में हुआ या फिर आपको कोई स्पेशल स्कूल में जाना पड़ा, या किस प्रकार से आपका एजुगेशन हुआ? मेरा अजिगेशन नॉमल ही हुआ है हम सब काजिन एक साथ जाते थे और बहुत ही नॉमल हुआ है क्यूंकि मुझे लगता है फूर्थ और फिट से मेरी प्रोब्लम्स बढ़नी स्टार्ट हो गए थी और फूर्थ और फिर्ट से हमें फर्स फ्लोर पे हमारा क्लास्रूम फर्स फ्लोर पे शिफ्ट हो गया था तो मैं हर रोज सीडिया चड़ती थी एसंबली के लिए जाती थी फिर से नीचे आना ग्राउंड में जाना फिर से उपर जाना लंच ब्रेक के लिए नीचे आना फिर से उपर जाना और जब चुटी हो जाती है फिर वाकस जाना तो सीडिया भी लेदा चड़ना ही मेरे लिए ऐसी होता था कि मैं माठेन क्लाइं करनी जितना तफ हो था उर होता था मेरे बहुत जादा लेकिन तब ही ऐसा था कि मेन कभी स्कूल से फेवर नहीं मांगा या मेरे पारेंस नही उनको लगा कर सकती है और हो रहे ह경 introduction तो मुझे लगता है कहीं न कहीं lack of awareness आई थी मेरे time पे और ये सारी चीजे ना कि वो उनका प्यार होता है लेकिन मैंने experience किया है कि प्यार वो सब ठीक है लेकिन जब आप aware नहीं होते हो ना इन सब चीजों के बारे में तो आप बहुत ज़्यादा आप कोई सारी bother करना होता है tolerate करना होता है क्योंकि ये सारी चीजे आप इधर जा रहे हो उदर जा रहे हो तो क्योंकि डॉक्टर ने तो day 1P कि बोल दिया था कि it's incurable और research हो रही है तो आप contact में रहिए और अगर होगा तो हो सकता है सची में पायल जिसके उपर बीच्टी होती उसके बीच्टा होती ये सब क्या होता है पर फिर भी आप सब तो यू और अगे पड़ते अपनी बात में ये सारे लिमिटेशन के जैसे अपनी आवाज एको हो रही है हाँ थैंक यू आप मुझे सुन पा रही है ना तो जैसे सेडिया चड़ना लाइक मांटेन चड़ना तो फिर क्या होता है चलना भी वैसी दिक्कते आती है अपनी मोबिलिटी भी थोड़ी सी कम हो जाती है उपर से सोशली भी आपको लगता है जैसे से बड़े होते हैं तो लोग अलग है आप अलग हो यह सारी चीजों को एक्सेप्ट करना तो यह सारे माहूल में आपने अपने आपको कोक अप कैसे किया और आज की पाइल शुरुशीमल जो हमारे साथ बैठी है वो कहां से निकली तो जो आप मुझे अभी देख रहे हैं ना बोल्ड तो मैं हमेशा से वैसी नहीं थी मैं बहुत ही रिजर्व सी, डिस्टिप्लेंग, बहुत ही पेशिंटली काम करने वाली वैसी लड़की थी तो मतलब जैसे जैसे बोलते ना एक दर्वाजा बंद हो जाता है तो आपके लिए बहुत सारे दर्वाजे खुल जाते हैं तो वैसे ही मेरे साथ शायद हुआ कि मैं भी मैं पार्टिस्पेट नहीं करती थी जब सब बच्चे करते थे या हम सब बच्चे जब ग्राउंड में खेल रहे होते थी तो मैं चुप-चाप बैठी रहती लेकिन कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में नेचर को लेके, पैंटिंग आट को लेके, वो थोट्स हमेशा से थे, सिंस चाइल होड़ तो शायद अगर मैं नॉमल होती, सो कॉल नॉमल, डिफरेंट्ली अबिलिटी वाली नहीं होती, तो शायद मुझ मैं इतनी स्पेशल अबिलिटी भी नहीं होती, शायद मैं आज जो आर्टिस्ट हूँ, वो नह आरी चीजे मैंने फिस की हैं, लाइक, मुझे लगता है कि 20 की एज में मैंने एक डॉक्टर से बात की थी, फर्स ताइम, इससे पहले ऐसा होता था कि पैरेंट्स बात करते थे, मुझे बाहर बेज देते थे, तो पैरेंट्स से डिस्कुशन होती थी, दॉक्टर की, तो मु उनके दिमाग में यह था कि ऐसे बचो की लाइफ 20 तक ही होती है, उनका लाइफ्सपन 20 तक ही होता है तो अब जब मुझे ये बात पता चली तो मुझे लगता है कि उनका वो फियर शायद में 10 साल की थी तब से ये फियर था कि शायद मेरी बेटी का लाइफस्पेन बहुत कम है तो प्यारेंट्स को अवेर होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि लोग बोलेंगे जब तक आप अवेर नहीं होती हो न तब तक चीजें काम नहीं करती सही है तो कैसा लग रहा है जब जिन्दगी इतनी चोटी है अइसा पता चला और उसके बाद ये जो उसके बाद भी पाई शुरेशी मल इतनी खुछवाल तरीके से बैटी है बाते करती है, जिनदा दिल, जिनदा दिली से जिनदा है, बच्चों के साथ खुष है सिखती है, सिखाती है कैसा लग रहा है? मैंने मैंने मुझे ये समझ आईती है after 20, जब मैं 20 साल की हो गई तो मुझे पता चला तब मैंने फर्स ताइम डॉक्टर भरूच्छा थे, बॉंब्य होस्पिटल में तो मैंने उनसे मैं फर्स ताइम इंटरेक्ट किया था दॉक्टर ने बोला था कि दूसरों के कंपेर में आपकी कंडिशन मच बैटर है, वो ताइम तक मैं फुली इंडिपेंडेंट थी तब तब वो दॉक्टर ने बोला था कि पाल आप कॉंटेक्ट में रही है और रिसर्च हो रही है तब मैंने एक्सिप्ट कर लिया कि I'm I'm good the way I am मुझे और कुछ नी चीए लेकि मुझे यह सारी चीजे बहुत बौदर करती है कि अगर किसी ने बोल दिया उस डॉक्टर की पास लीके जाना है किसी ने बोल दिया कि उस वो ब्लाक मैजिक करवाना है यह कुछ करवाना है वो मुझे बहुत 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 जादा टॉलरेट करना होता था बहुत बौदर करता था तो मैं एक्लीस उस चीज के बाद समझ गई कि मुझे एक्सिप्ट कर लिया कि इस ओके मुझे मुझे मस्कूलर जिस्ट्रॉफी है और ठीक है और उसके बाद मेरी लाइफ चेंज हो गई क्योंकि ऐसा होते हैं कि पैरेंस आपको पैरेंस होप नहीं छोटे पैरेंस कुछ नकुछ आपके लिए ट्राइ करते रहते हैं तो मेरा एक आयुरवेदा का कोर्स स्टार्ट हुआ था तो वो मेरी बॉडी में इतना जादा उसने हीट कर ली कि मैं अनकॉंशिस हो गए थी और मुझे इमर्जेंसी में फिर मुंबई फ्लाइट में लेके गए थे और वहां में सिक्स देज होस्पिटलाइस थी उसके बाद रिकाभी होई थी तो फॉड़ग फॉड़ग मैं पच गई क्यूंकि मेरी कंडिशन वैसी नहीं थी पचने जैसी लेकिन मैं बच गई उसके बाद मेरे पैरेंस बहुत जादा पॉजे से हो गए कि नहीं आपको बैट से उठना नहीं है आप यह मत करो आपको जो चाहिए हम बैट पे लाके देंके और उससे मेरा confidence लूज हो गया तो उसके बाद जो six seven years से ना मैं room मैं age थी अपने कमरे में अपने कमरे में ही कैथ थी सिफ मैं और मेरा बैड और मुझे कहीं आना जाना अच्छा नहीं लगता था कुछ socially और क्योंकि धिरे-धिरे मैंने भी पड़ा मैंने भी देखा तो मुझे भी लगने लगा कि हा मस्किले डिस्ट्रॉफिय में लाइफस्पें बहुत कम हैं तो म मेरा टर्निंग पॉइंट आया social media पर मैंने देखा कि stem cell therapy आजकल चल रही है और stem cell therapy में trials हो रहे हैं तो मैंने stem cell therapy ली थी 2013 में तो stem cell therapy ने तो इतने benefits नहीं कि लेकिन वहाँ जाकर रहना और therapy लेना वो मेरे लिए बहुत life changing था आपे six days की training six days का वो पुरा package होता है तो वैसे मैंने first time wheelchair use की first time मैंने लोगों को तेखा कि वो wheelchair पे भी खुश रहते हैं और use करते हैं without any guilt क्योंकि उससे बहले जब मुझे railway situation या कहीं करनी होती थी तो मैं तो बहुती गिल्टी feel करती हमेशा वेसे जैसे wheelchair पेटना है मतलब आपने कोई crime किया है तो उसके बाद उसके बाद मैंने wheelchair खरी थी उसके बाद मैं बाहर गई काजन्स की साथ picnic पे जादी थी 2013 मैं मैंने exhibition लगा लिया 3-4 मंस के बाद जब मैंने stencil लिया 3-4 मंस के बाद मेरा second exhibition था जो की जैपुर में था 2014 मैं मैंने beauty pageant में participate किया वहां मुझे Miss Beautiful Hair Award मिला और वहीं से मेरी journey फिर स्टॉप नहीं हुई brilliant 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 देखा मतलब यह लाइफ होता है कि आप सोचते हो कि हायराम मतलब डिप्रेस हो जाते हो बहार निकलना छोड़ देते हो और कभी-कभी क्या चीज के लिए जाते हो और क्या हो जाता है तो thanks to this, आप जो stem cell therapy के लिए गई तो आपको एक नया आया मिला जिंदगी को और आपने बता है कि आपने exhibitions भी किया है आपकी paintings का कि आपके परस अभी handy है कोई painting जो आप दिखाना चाहों और उसको थोड़ा सा describe करना चाहों तो please वो दिखाए जे और तब तक हम बात करते हैं आपकी success की अच्छा आगी painting ओके पूरा आपके आपका चेहरा नहीं दिखेगा तो चलेगा फिर बात कीजेगा उसके बारे ओके आई तो आई से यह आप हो और यह आप और यह आपको और आपके टेंटी नहीं दिखेगी सीट के उपर वीजए है मतलब नॉमली कैसा होता है ना कि मैं कहीं पर भी जाती हूँ तो लोग एक पिटी वाली नजर से आपको देखते हैं कि ओ बिचारी वीलचेर पर है तो मैं यही बोलना चाहती हूँ कि बिचारी मैं नहीं हूँ और दिसिबिलिटी की कोई डेफिनिशन नहीं है हम साब दिसिबिल है यह जिस तरह मैं चल नहीं सकती तो किसी में शायद इतने थौट्स नहीं होंगे कोई क्रियेटिव नहीं है कोई इतना मैचूर नहीं है एक्सेटर एक्सेटर तो मेरा यही मानना है कि यह पेंटिंग मेरे मैंने इसी यह बनाया था क्योंकि यह विजिन काफी टाइम से था कि जब कि आप सोचली जाते हो तो आपको एक पिट्टी वाली फिलिंग काजर नहीं है तो मतलत इसका यही है कि यू सी मी ओन वीलचेर और इस एव जिससरब बर्ट की केपिपिलीटी उसके उड़ने से होती है वो पानी के अंदर स्विं नहीं कर सकती कि spéसें टोछ देना सक्ति है लेकिन वह फ्लाइक भर्थ की तरह फ्लाइ निह कर सक्ति है तो सब्की अपनी अपनी और काबिलियक होटिया अपनी बीजिंख हो टीक आप इसनल यह तो उप्लाइटे निक भी होटी है सब्हुटं यह सोफ बीज हम सोच नहीं सकते कि और क्या करें जहां कि आप विल्चेर पे बैटकी बी पुरी दुनिया की सोच को अपने अंदर समा के कुछ नया कर सकती हो सो उसके लिए मैं आपको डेफिन ली ये आदर के साथ आपको वंदर करना चाहिए कि आपकी भू स्ट्रॉंगर्स है और कोई भी लड़की कि सामर की स्ट्रॉंगर्स होती है न तो वो डर जाती है वो सहन जाती है लेकिन इससा कहा जाता है कि बगवा की उसी को देते हैं ऐसी तकलीफे जो उसको सहने के काविए तो आपको वो सहन शक्त गी उसने इसलिए आपको इस पैसल केड़ेगरी में रख कि बेड़ा तुम डिफरेंट हो तुम्हारे अंदे डिफरेंट अभिलीटी है और तुम्हें डिफरेंटली इस वर्ड के सामने प्रस्तूत होना है एक आपको प्रेहना मूर्ती बनना है ऐसे लोगों के लिए जो आपके जैसे specially able है डिफरेंटली एबल है और हमारे जैसे के लिए कि जो हाथ पाउ सब सलामत होने के बावजूद यहां से डिसेबल है सो आपका कोई मैसेज हो जो आप सोसाइटी को देना चाहते हो तो प्लीज मुझे लगता है कि अगर आप कुछ भी सोचते हो ना कि हम सोचते हैं कि मैं यह करना चाहता हूँ लेकिन तो लेकिन नहीं आता अगर आपको लगता है कि आप करना चाहते हो तो देफिनेटली आप कर सकते हो आप में इपनी ट्रीटी है कि आप कर सकते हो और मैं बिलीव करती हूँ नया कुछ सीखने में तो मैं हमेशा कुछ नया सीखने में बिलीव करती हूँ मैं हमेशा नय आपको सुनने के बाद जितने भी पैरेंट से इनके पास ऐसे स्पेशल बच्चे हैं वो थोड़े से अवेर हो जाएंगे आपकी बाते सुनकर अपनी सोच को विस्तृत करने का मौका मिलेगा और आप नया नया सीखती रहिए सीखाती रहिए और बस ऐसे ही खुश रहिए थैंक यू सो मच पाय आपकी जोड़ी थैंक यू थैंक यू फ्रेंग्स डिस एबल आपने बोलिये ने कि डिफरेंटली एबल बोलिये ए आपना शब्दो छे आपनी अंदरनी मान्यताने धड़ करवानी जरूर छे कि कोई पन व्यक्ती मतलब कि दरेक व्यक्ती ने इश्वरे अनिको खुबी आपी छे इतली क्यारे हताश थवानी जरूर नती होती कि कि यांक कोई क्षेत्र मां पहीं के वू लागे तो तमारा मांटे असिमित क्षेत्रों पड़ेया छे जयनी अंदर तमे तमारी पोतानी आवड़त थी सफर थाई शको छो बीजा मांटे प्रेनारुप थाई शको छो अने खुबज सकारात्मक अभीगम सा थे आगणवती श अपनी साथे जुडाया चे डॉक्टर कुसुम लता भंडारी जी अलो मैम अरे आंटी जी मुझे आप मैम मत कीजी मैडम मेरे लिए आप मैम है तो वेलकम कुसुम जी कर्मा फाउंडेशन के ये सेशन में जो सहारा इनिशेटिव ने आयोजित किया है उसमें आपका स्वागत है और कुसुम लता जी के बारे में मैं बताना चाहूंगी कि Jimmy Dean ने कहा है Jimmy Dean ने कहा है I can't change the direction of the wind I can't change the direction of the wind but I can adjust my sails to always reach my destination और कुसुम लता बंडारी जी इसका एक बहुत ही उतकुष्ट उदाहरन है इस बात का जी अपने क्षेत्र में यह बहुत ही जाना पहचाना शहरा और नाम है डॉक्तर कुसुम लता बंडारी उनके जीवन की संगर्श गाता साड़े तीन साल के उम्रसे शुरू हो गई जब यह साड़े तीन साल के थे आप तब से जीवन एक संगर्श है वो जो टैग है वो उनके उपर लग गया जब उन्हें पोलियों हो गई और उस संगर्श गाता में तब से शुरू करके आज निवरुत कॉलेज प्राध्यापी का और प्रग्यानी के इतना नामक संस्था की संस्था पक तक की यह जो उनकी सफर है उसके बारे में हम आज उनसे जानेंगे और कुछ सीखेंगे कुसम जी को 1984 में कन्या रत्न पुरुसकार से नवाजित किया गया है 1995 में राश्टुपती पुरुसकार 2005 में मारवाड रत्न पुरुसकार 2010 में सूपर आइडल 2011 में समाज रत्न 2012 में Mind of Still इतने सारे पुरुसकार के अलावा भी धेर सारे पुरुसकार उन्होंने प्राप्त किये हैं अपने जीवन में कुछ अलग सा करके और अपने नाम को अपने काम को उन्होंने खुद इतनी शोहरत दी है कि आज कर्मा फाउंडेशन की सेशन में आपके साथ बात्चीत करने का जो मुझे मुझे मौका मिला है उसके लिए मैं गौरव मिला हो मुझे उतनी खुशी मुझे प्राप्त हो रही है मैम और थैंक्यू के आपने अपना वक्त निकाला है और अब मैं आपको सीधा ही पहले प्रशन से शुरू करूंगी कि साड़े तीन साल की उम्र फोलियो के लिए हमेशा कहा जाता है कि बच्चों को ज्यादा होता है इसलिए पोलियो को टीपे जो ड्रॉप है वो देने चाहिए लेकिन शायद आप वो सगनसीव नहीं थी और साड़े तीन साल की उम्र भी जब आपको पोलियो हुआ और उसके बाद अप कॉलेज की रिटायर प्रध्यापिका भी रह चुकी और प्रग्या निकेतन नाम के संस्ता की संस्ता पके जहां पर सौ से ज्यादा ब्लाइंड स्टुडेंट है और डिसेबल्ड लोग डिफरेंटली एबल भी बच्चे हैं वहां पर जिनको सरकारी नौकरिया तक मिल चुकी है ऐसा शिक्षन आपने दिया है तो प्रग्या जी शुरू करते हैं कि पोलियो होने के बाद आपका जो जीवन है वो कैसे बदला और आपकी शिक्षा का प्रारम कैसे हुआ देखें जीवन में संगर्ष सबी के जीवन में होता है और यह होता है कि किसी के जीवन में किसी तरह का संगर्ष होता है किसी के जीवन में अन्य तरह का संगर्ष होता है मैं जब साड़े तीन साल की थी तब जब पोलियों हुआ वो घर्दन से नीचे पूरा शरीर पोलियों से प्रभावित हो गया था और ऐसे इस्थिति में डॉक्टर्स ने बॉम्बे में कह दिया था कि इस गड़की का जीवन वियर्थ है ये जीवन में कुछ नहीं कर पाएग कि माता पिता से का का आप इसको देखके रोएंगे और यह आपको देखके रोएगी इसका कोई भविश्य नहीं है तो एक इतनी निराशा जनक स्थिति से बाहर निकलना कोई आसान चुनोती नहीं थी माता पिता ने काफी तो आरंबिक जीवन में और मैं दस साल की थी तब तक मेरा सिरफ इलाज चला नहीं तरह तरह से पोलियो का इलाज जो है जहां भी होता था वहां पर करवाते थे और डॉक्टर्स ने मेरी माता जी को एक ही बात कही थी कि अगर आप इसके दिमाग को बचा पाएं इसका दिमाग बिल्कुल स्वस्थ है और अगर दिमाग बच इस्तिती में मेरी माता जी ने यही ध्यान दिया कि मुझे किसी तरह की निराशा न हो और माता पिता ने पुरा प्रयाज किया इसके लिए और इलाज चलता रहा दस साल की उमर में कखग अगर और ABCD की पढ़ाई शुरू ही और बहुत ही जल्दी मैंने पिक अप कर लिया द तीन महीने में तीसरी क्लास की पढ़ाई हो गई तो बहुत जल्दी-जल्दी मैंने अक्षाएं पास करे लिए इसकूल में कभी भी स्कूल नहीं गई क्योंकि हमारे टाइम में 1959 में और 64 में या 65-70 में कोई ऐसी विवस्था नहीं थी कि विकलाग बत्यों को पढ़ाया जा या उनके लिए कोई स्पेशल स्कूल्स हो या कोई स्पेशल विवस्था हो ऐसी कहीं नहीं थी ऐसी इस्तिति में यह था कि चलने ही सकती थी और बैठे ही रहती थी ऐसी इस्तिति में कैसे पढ़ाया जाए घर पे ट्यूशन रखके एक मास्टर साब आते थे जो मुझे बो मैं जब 14 साल की थी तब 10 की किता में आ गई और मेरे गुरु जी ने का कि इनको 10 का फॉम भरवाना है मेरे पिता जी ने का कि यह कैसे करेगी यह कभी स्कूल नहीं गई कभी कोई परिक्शन नहीं दी और क्या यह टेंट कर रहा है बहुत बड़ा प्रशन चिनने था और मैं लिए परिक्शा देना था जैसे पिक्चर जाना मुझे तो बहुत शौक आ रहा था कि मैं भी परिक्शा दो लेकिन मेरे पापा ने माश्क साथ को यह का कि आप इसको अगले 5 साल में देन पास करा कि इसको परिक्शा देने के इच्छा है तो एक बार दिलवा देते हैं ले लिए दिलाई जाती है मुझे फेल होने के लिए तयार किया गया कि कोई बात में अपरिक्शा दो पास होना जरूरी नहीं है तो मैंने भी सोचा जब दे तो दिया जाए परिक्शा और बस इसके एक्जाम दिया और उसमें मेरे 58% मार्क्स है क्या बात है पड़ी है बड़ी नहीं देखा और पड़ाई का एक द्वार खुल गया ऐसा समझे और मैं थोड़ा ग्यानुई की परिक्शा भी घर में रहकर की फिर बीए की परिक्शा के लिए मैं कॉलेज जरूर तो कॉलेज में जो आपका जाना हुआ जैसे घर की पड़ाई खतम हो गया तो वो सारे कैस आप जैसे रहे वो माहूल कैसा रहा मलत पी पूरी पढ़ाई कैसे हुई कॉलेज तक की भी कंप्लीट कैसे कर पाई आप कॉलेज आना भी बड़ी चुनोती थी कि कैसे क्या जो आपस में विद्यारती पता नहीं कैसा व्यवार करेंगे लेकिन जो पॉलेज था बीए तक के लिए वहां तो बहुत ही महोल खुशनुमा था बहुत सारे फ्रेंड्स बने टीचर्स ने भी बहुत सभी और उसके लगे यह सोच के पापा को तोड़ा संकोच था लेकिन मेरी कुछ फ्रेंड्स थी उन्होंने मुझे मोटिवेट किया और गर पे आई कि नहीं आपको चलना पड़ेगा कॉलेज और वह कॉलेज लेके गई और जब मैं कॉलेज गई तो वहां पे बहुत अच्छा महोल मुझ कि वहां मुझे जाके पता लगा कि किस तरह से मानवी ववार को आगे बढ़ाया जा सकता है और लोगों में बुराई के साथ साथ अच्छा ही भी होती है और लोग अच्छा वेवार भी करते हैं तो बहुत अच्छा वेवार मुझे मिला और मैंने MA की परिक्षा पूरी की जिसमें मुझे फर्स डिविजन फर्स पोजिशन भी हासिल हुई थी ओहो अपने उस वक्त अच्छीव किया था लेकिन खुशी हमें आपसे सुनके अभी हो रही है तो वंडर्फूल वंडर्फूल ज्यादा अच्छा मिला जब मैंने पढ़ाना शुरू किया तो पहले दिन पंद्रह विजयार थी थे तो दूसरे दिन पैता लिस और तीसरे दिन क्लास खचा-खच वरी होई थी और विजयार ने इतना प्यार दिया इतना प्यार दिया कि आत्म विश्वास हमें सब बढ़ कभी भी आपको लगा कि आप बैसाखियों के साहरे चल रहे हो या बैसाखी के साथ जा रहे हो तो वो आपको कुछ आपके मौर मरलब आपकी अंदर की जो पावर है उसको थोड़ा सा लोडाउन करता है ऐसी कभी भी आपको आई है जिन्गी के अंदर ऐसी फिलिंग फिर बस उसको साइड पर जटक आप छलते ही गए आ आगे मुझऺ ऐसी फिलिंग कभी नहीं आई मेरे मभी नहीं और जो प्रशा हो आप कर सकती हो ज़ो मंतर आसर्शल करने हैं कर सकती हैं तो मेरे को यह लगता था कि मैं जो करना चाहते हूं मैं जाना चाहते हूं जा सकते हूं जो करना चाहते हूं कर सकते हूं और मैंने वो किया वो मैं करती चली गई और ये जरूर है कि बहुत कुछ सुने को मिला इस बीच में कि बेचारी लड़की करेला और नीम चड़ा और कैसे इसके जिंदगी वीतेगी कैसे ये आ मदल लाचाव और निरर्थक बेटी नहीं हूँ, मुझे अपने जीवन को एक अर्थ देना है, व्यर्थ को एक अर्थ देना है, और उस अर्थ को देने में जो भी मैं कर सकती थी प्रयाश किया, और वो अर्थ देने में मैं कामयाब हुई, ऐसा मुझे लगता है. सही में इतने सारे पुरसकार, इतनी सारी नामना, इतने सारे लोगों को आपने शिक्षित किया, उनके फ्यूचर बन गए, आप बैसा खेके सहरे चलती थी, लेकिन आपने कई लोगों को खुद का सहरा, उसके परिवार का सहरा बनना सिखा दिया, यह बिल्कुल छोटी बात आपने आप में बहुत बड़ी बात है, ऐसा मैं मानती हूँ, चाहे लोग क्या समझते हैं, क्या सोचते हैं, वो अलग बात हैं, लेकिन एक बिलकुल कोरी स्लेट के ऊपर आप एक अक्षर लिखते हो, वैसे होते हैं बच्चे, दिरे दिरे पड़के जब वो कामियाब होते है और उनके पायोनियर्ज, आप जैसे टीचर्ज होते हैं, तो वो बहुत-बहुत काबिले दाद और काबिले तारीफ बात है माम, I, with new respect और with regards मैं आपको नमन करती हूँ, क्योंकि शिक्षक की हमेशा चरनवंदना होनी चाहिए, वो बहुत special होते हैं, तो हमारी जब बात हु प्रकाश डालेंगे प्लीज, देखें, जीवन में सब को कोई लक्ष चाहिए, जीवन में जब आगे बढ़ते हैं, और सफल भी होते हैं, तो पहले तो चुनोती यह थी कि अपने आपको कैसे बनाएं, यानि अपना पढ़ना एक चुनोती थी, अपना पढ़ने के बाद न समाज में पूछा गया कि कौन है, किस की पुत्री है, तो मन में एक बहुत ही विश्वास जागरित हुआ, बहुत ही अच्छा लगा, क्योंकि एक चुनोती थी, लोग कहते थे बच्पन में किस माबाब की बेटी है, कितनी बड़ी समस्या है उन माबाब के लिए, लेकिन ज जीवन का लक्ष आसिल करने के बाद, ये लगता है, कि ये लक्ष तो हसिल डिया, लेकिन अब क्या, भॉक्न कोई जीवन में कुछ तो करना होता है ना, ऐसा तो है नहीं, जीवन रूख जाएगा, कि आप एक सफल हो गए बस उसके बाद. फिल्म तो है, नहीं कि the end लिखख हो आजाएगा उसके बाद बहुत कुछ करना बाकी रहता है वो एक हमारी मंजिल होते हैं कि उसके बाद आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे रास्ते में तैय करने पड़ते हैं तो बस इसी सोचा मैंने जो मेरे जैसे लोग हैं मैं उनकी मदद करूँ क्यों कॉलेज में मैंने देखा जब मैं पढ़ाने लगी कॉलेज में तो कॉलेज में जो विजयार थी पढ़ने आते थे जो विशेश योगिजन होते थे ब्लाइंड और फिजिकली चैलेंज उनको बहुत समस्या आते थी वो फीस नहीं बर पाते थे उनके पास रहने की समस्या थी उनके पास खान किसी तरह उनको थोड़ी सिंपते डिकते थी तो मेरे पास आते थे कि मैं हम अमारे पास यह समस्या हम क्या थरह है तो मैं उन समस्या ऊनको सुझा थी मतलब एक freelance helper की तरह मैं उनको हल करती थी, फीस बरने के लिए मैं खुद की pocket से बरती थी, फिर अपने रिष्टेदारों और मित्रों से लेके उनकी फीस बरवाने लगी, फिर दिरे दिरे जैसे लोगों को पता लगा, लोग चला के मुझे दे देते थे 1000 रुपे, एक उसम यह 1000 रुपे इन से फीस बर देना, कोई बच्चे तुम्हारे पास आया थो उनकी फीस बर देना, ऐसे करते करते कारवा बढ़ा होता गया, बच्चे मेरे पास आते रहे, मैं उनकी help, जैसे भी होता था, blind आते थे, वो audio cassette के साहरे पढ़ते थे, उनके पास tape recorder नहीं होता, audio cassettes न की आउशकता है, तो वो लोग को record करके दे दिया करते थे, tape recorder की cassettes हम मांग लेते थे लोगों से, आपके घर में वेस्ट पढ़ियो समको जीजी, हम इनको बच्चों को देना चाहते हैं, वो इस तरह से पढ़ते थे, और इसी बीच मुझे समस्या पता लगी, कि इनके रहने खाने की भी ववस्ता नहीं है, गाओं से आते हैं, ज़्यादे थे राजस्ताने एक बहुत ही चोटा, मतलब कम विक्सित प्रदेश है, और जोद्पूरी चोटा का भार ही है, बहुत बड़ा शहर नहीं है, ऐसे मैं आसपास के गाओं और पूरी राजस्तान के जो विद्य अपने माता पी था कि कोई पुराना मकान था हवेली जिसको कहते हैं, पढ़ियू थी, उन्हों का वहां वो चाहते हैं कि कोई विक्लांग लोग रहें और वो उनके देवा के लिए कोई काम हो सके, तो मैंने का बस बातों-बातों में निकला और मैंने का मुझे दे दो, मैं हेल्पर की तरह हेल्प करती थी, और 99 में हमने एक शुरू की संस्था जिसका नाम में प्रग्यानिकेतन, और उसी काम को आपने आगे बढ़ाया, तो आपकी जीवन का यही दिया ही रहा है कि आप दूसरों की सेवा करेंगे, तो अभी भी आज मैं आपसे पूछना चाहूं होंगी कि अब आगे का जो जीवन है, उसमें आपका लक्ष क्या है, अब क्या करना चाहते है अभी भी, देखिए प्रग्यानिकेतन कि इस था आपना आठ विद्यार्तियों से की थी और दीरे दीरे बढ़ते बढ़ते साथ हो गए, साथ हो गए, उसके बास हो गए, सौ के हमने रोग दिया, क्योंकि हमारे भवन में और जो विश्विद्याले से भी हमने एक भवन प्राप्त किया, उसमें इतनी जगा नहीं है, कि सौ से ज़्यादा विद्यार्ति हुआ रह सके, पानी वगरे की समस्या जाती है, तो सौ विद्यार्तियों को लेकर हम आज चल रहे हमें जिसमें विद्यार्ति शाभ्ति हैं में आजी पीजी करते हैं और वोग्त कुछ हमे लक्ष ऐसल की है, फ्रस्ट ग्रेड, सेक Помट्री, बेरई ठीर, पीम्ट इसे बने हैं बहुत जितने भी विद्यार्तिया आएं समसे कम सभी सफल हैं, अपने-पने शेक्तर में उणन बस ऐसे ही खसकते खसकते अब जीवन में लक्ष यही है कि जहां तक हो सकें हम विशेश योगिजन की सेवा कर सकें चात्राओं को भी हम चात्राओं को मैं रख नहीं पाती हूं कि मेरे पास हॉस्टल जैसी व्यवस्ता नहीं है लड़कियों को भी रखा जा सकता है लेकिन मैंने काफी प्रयास किया सरकार से भूमी प्राप्त करने का मैंने प्रयास किया विश्यू जाले से भी भूमी प्राप्त करने का या कोई भवन मिल जाए जिसमें हम चात्राओं के लिए अलग चात्राओं बना सकें लेकिन वह मैं अब आप देखते हैं राजने ते कारण होते हैं कई कारण होते हैं कि हमें वो जमीन प्राप्त नहीं हो सकी हम लड़कियों की मदद उनके घर रहके ही करते हैं यानि कि उनकी फीज भरवाना या उनके लिए जो भी काम होते हैं उनसे घर से ही करवाते हैं हम लोग और जीवन में यही चाहते हैं कि समाज में जितने भी ऐसे विशेश लोग हैं उनकी हम ज़्यादा से ज़्यादा मदद कर सकते हैं यह जीवन पुनौतिया में कि एक विकलांग व्यक्ति की विदमना यह होती है कि वो सामानिय व्यक्ति से अपनी तुलना करें तब पता चलता है कि जीवन में समस्या क्या होती है यानि हमारी जो शारीरिक इस्थिति है उसमें अगर हमारी जगे आपको और आपकी जगे हमको रखके देखा जाए तो पता चलता है यह समस्या कितनी गंभीर है हमारी समस्या समस्या जो जीवन चर्या होती है उसको जब हम व्यतीत करते हैं तो उसमें कितना संगर्श होता है यह हर एक जन्दा नहीं रियलाइस करता है तो समाज से हम यह चाहते हैं कि लोग लिप सिंपैती नहां दें जबकि एक किसी भी विकलांग को विशेश योगिजन को देखें तो सकारात्मक और रचनात्मक स्वयोग उस्व प्रधान किया जाए जितना हो सके आप स्वयोग का हाथ आगे बढ़ाईए उसको एक आम इं का तयार हम समाज में करें जिससे एक सकारात्मक सोच के साथ समाज हम विशेश योगिजन को साथ लेकर के आगे बोड़े जरूर जरूर ये माधियम से आपकी बात बहुत सारे लोगों तक पहुंची है और लोगों के अंदर ये जागरूती भी आएगी ये सुनने के बाद कि जो आपने एक बहुत अच्छा वर्ड जो बोला है वो ही मैं बोलना चाहूंगी कि विशेश योगिजन के लिए कुछ करने का सोचे उनको अपना समान समझे उसकी capability के उपर शक्ना करे और उनके साथ साहनूभुती बरा जो वहवार है वो ही रखे क्योंकि वो लोग दया आप हमारे साथ जुड़ी और आपकी जीवनी और आपके कारियों के बारे में हमारे साथ बातचीत की काफी लोगों को प्रत्साहित किया होगा आपने और आपकी ये सारी बातों से मुझे आशा है हम सब को आशा है कि बहुत सारे लोग इसमें से positive सोच को लेके आगे करते रहेंगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक वित्रू बन्यू जे नारी शक्ति हती एमने सलाम करवानू मन थाए साड़ात्रण वर्षनी उम्मर अने साथ वर्षनी उम्मर के जे बच्पन कहवाई छे जे माती अर्धू तो आपने कोई नी याद नती होतु त्यारे जीवन नी आमी विशम परिश्थितियों सामनों करी अने आटला वर्षों पच्छी पड़ पोतानी आ एक क्षतीनी साथे एक मरियादानी साथे अ मरियादित सफ़ल कहई शरताए उज्वल कहई शरताए उच्च कोटीना कहई शरताए एवा कारियों कर्या तो आमाथी अने आसंगर्ष गाथाओ माथी घणुबदु शिखवानू मले छे फरी थी जैरे कर्मा फॉंडेशन ना सहरा इनिशेटीवनी आपने मुलाकात मां मली शु त्यारे आवाज अनेको रीते वीविदक्षेत्रों मां पोताना नामना काढ़ेला सफल थाएला लो अने एमनी जीवननी बातों विशे आपने मानी शु त्यासु दी राजो तार है जो मारी आवजो